Hello students, welcome to my channel English education. आज हम इस वीडियो में यूनिट थर्ड का जो टॉपिक है Modal Auxiliaries वर्ब, उसको ही कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में जो इसके कुछ Important पॉइंट्स होते हैं वर्ब से रिलेटेड, वो मैं आपको बताऊंगी कि अब म-, जो वर्ब आ जाती है, जैसे मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब दे दी जाती है एग्ज़ाम में, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे फाइंड आउट करें, कैन आएगा, Ability किन किन के साथ लगती है, Advice के साथ कौन कौन सी मॉडल वर्ब लगेगी, Obligation में कौन कौन सी वर्ब आएगी। तो ये कंफ्यूजन रहती है। तो ये कंफ्यूजन हम आज दूर कर लेते हैं इस वीडियो के अंदर। तो सिंपल कुछ पॉइंट्स है वो मैं आपको क्लियर कर ले देती हूँ, जिससे आपकी ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी कि ये सोचना नहीं पड़ेगा, मतलब सोचना पड़ेगा बट कम सोचना पड़ेगा आपको Modal Auxiliary वर्ब को ऑप्शन में करते हुए जब हम exercise करेंगे तब। तो देख लेते हैं इसके जो पॉइंट्स है वो स्टार्ट करते हैं हम। तो फर्स्ट पॉइंट लेते हैं, फर्स्ट हम बात करते हैं Modal Auxiliary वर्ब के जो पॉइंट्स की हम बात करें तो Ability जहाँ पर बात आ जाए, अब मैं बात क्लियर कर रही हूँ यहाँ पे सारी कि Ability की जब बात आ जाती है तो हम एक बात देखो, टोटल Modal Auxiliary वर्ब की हम बात करें तो कितनी है, थर्टीन है। इसके अंदर मैंने आपको टाइप बता दिए कि कौन कौन से टाइप्स हैं, प्योर मॉडल्स हैं और मार्जिनल मॉडल्स हैं, ठीक है, सेमी मॉडल्स भी जिनको बोलते हैं। तो अब Ability की हम बात करें तो थर्टीन है टोटल, इसके बाहर हमें सोचना भी नहीं है। पर बात करें अगर Ability की जब बात आ जाए तब कौन सी वर्ब है, सारी वर्ब्स के बारे में तो सोचेंगे तो टाइम लगेगा कि हाँ इसका Permission में ये यूज़ होती है, Suggestion में ये यूज़ होती है, तो ऐसे नहीं। तो मैं इनकी कुछ कैटेगरी सिंपल बता देती हूँ कुछ पॉइंट के हिसाब से कि आपको समझ आ जाए कि जब Ability की जहाँ पर बात आएगी तो कौन-कौन सी Modal Verbs है जो हमें यूज़, अ, यूज़ करनी है और ध्यान में रखना है। तो Ability जहाँ अगर बात आ जाती है तो सिर्फ हमें दो ही जो Modal Verbs है जो हमें ध्यान में रखनी है वो क्या है, कैन और कुड। यही दो जो मॉडल वर्ब है ये ध्यान में रखनी है जब ये आ जाती है Ability की बात जब हमारे सेंटेंस के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं, Possibility की बात करें हम कि Possibility की हम बात करते हैं, संभावना की बात करते हैं। यहाँ पे हमने योग्यता की बात की थी और यहाँ पे मैं संभावना की बात कर रही हूँ कि जब संभावना होती है कोई चीज़ की तो हम कौन-कौन सी मॉडल जो वर्ब है वो यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार देखो इसके अंदर देखो कौन-कौन सी जो मॉडल वर्ब है हम कर सकते हैं। कैन का यूज़ कर सकते हैं हम, कुड का यूज़ भी कर सकते हैं, मे है, माइट, और वुड। ये फाइव जो मॉडल वर्ब है, इनका यूज जब Possibility होती है किसी चीज़ की तब हम यूज़ कर सकते हैं। पर एक बात देखो, अब हम हमें ये कन्फ्यूज़न होती है कि कैन लगाएं, कुड या मे, माइट, वुड, इनका हम क्या पहचान कैसे करें, आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे। तो वो जब हम Modal Auxiliaries के जो वीडियोस हैं वो करेंगे, मतलब सिंगल सिंगल, जैसे कैन का, कुड का अलग अलग करेंगे सेपरेट इनके जो रूल्स है, तब हमें ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। तो मैंने सिर्फ ये बताने के लिए कि Ability के अंदर कौन कौन सी मॉडल वर्ब आती है और Possibility के अंदर कौन कौन सी हम यूज़ कर सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, कौन कौन सी मॉडल वर्ब्स है ध्यान में रखनी है। तो कन्फ्यूज़न, अब Possibility की बात आती है, हमें सिर्फ ये है कैन, कुड, मे, माइट और वुड के बारे में सोचना है। इसके अलावा अदर जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है उनके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना। इसीलिए मैं करवा रही हूँ ये वीडियो आपके लिए बनाया है कि कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए। अब Advice की बात आ जाती है कि हम किसी को Advice देते हैं तो हमें कौन सी मॉडल वर्ब यूज़ करनी चाहिए। तो Advice की जब बात आती है तो हमें सिर्फ क्या है, टू जो मॉडल वर्ब है वो ही ध्यान में रखनी है, इसके अलावा अदर के बारे में हमें बिल्कुल भी नहीं सोचना है। इनके दोनों में ही सोचना है कि इन दोनों में से कौन सी आ सकती है, वो हम रूल्स करेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि शुड का यूज़ करना है या ओट टू का यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को ही हम। नेक्स्ट चलते हैं, अगर Permission हम कर लेते हैं किसी से, Permission की अगर बात आ जाती है तब हम Modal Auxiliary जो वर्ब्स है कौन सी यूज़ करेंगे, तब हम करेंगे कैन का यूज़ भी कर सकते हैं और हम मे का यूज़ भी कर सकते हैं। अब एक बार देखो, Permission में हम कुड का भी यूज़ करेंगे, वो चीज़ जब मैं रूल्स करवाऊंगी, कुड का करवाऊंगी या फिर जैसे भी है, तो अब वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार देखो नेक्स्ट चलते हैं हम। वैसे मोस्टली जो Permission की जब बात आती है ना, हम किसी से लेते हैं या पूछते हैं, गिव या आस्क वाली जब कंडीशन आती है, तो एक बार देखो तो यहाँ पे मे का यूज़ होता है और कैन का भी यूज़ होता है। और आस्क वाली कंडीशन में हम क्या है, मे का यूज़ करते हैं या कैन का भी कर सकते हैं, और गिव वाली में हम मे मे का कर सकते हैं। ये हमें ध्यान में रखना है। कुछ ऐसी बातें हैं जब हम रूल करेंगे, ठीक है, सेपरेट, तो हमें पता लग जाएगा। सारे मैं रूल्स आपको अच्छी तरह से करवाऊंगी। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं। ये तो सिंपल ऐसे बनाया था ना कि आपको कन्फ्यूज़न जो रहती है कई बार तो वो दूर हो जाए कि सिंपल सी कुछ चीज़ें हैं वो आपको सीधा ही ध्यान में रह रखनी है। अब देखिए, Request करनी है किसी से तो कौन कौन सी मॉडल वर्ब हम यूज़ कर सकते हैं। Request के लिए हम क्या करते हैं, कैन का यूज़ कर सकते हैं, कुड का यूज़ कर सकते हैं, मे है, माइट और विल, मे, माइट, विल और वुड, ये चीज़ें हैं। ये सिक्स जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है इनका हम यूज़ कर सकते हैं किसके लिए, जब हम किसी से Request करनी हो, और वो कैसे करनी है, कैसे आएगा, कैसे सब कुछ ये जो रूल्स हैं हम जब ऑप्शन में कैसे करना होता है exercise में जब करेंगे तो हमें ये सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी जब इनके रूल्स अपने कर लेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट लेते हैं कि ऑब्लिगेशंस। जब हमारे उत्तरदायित्व या दायित्व की जब बात आती है, ऑब्लिगेशंस की बात आती है, यहाँ पे मैं राइट कर रही हूँ दायित्व की, तब कौन सी मॉडल जो वर्ब्स है उनका यूज़ करेंगे। तो शैल है, शैल का यूज़ कर सकते हैं हम, शुड का यूज़ करेंगे, मस्ट का यूज़ करेंगे कि हमारे ये उत्तरदायित्व है, ये दायित्व है, हमें निभाने चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इनका यूज़ करेंगे, ओट टू का यूज़ करेंगे। तो ये फोर है जो Obligation से रिलेटेड जब भी कोई सेंटेंस आता है तो हमें इन चारों का ही यूज़ करना है, कोई सा भी आ सकता है, वो डिपेंड करता है सेंटेंस पे कि कैसा सेंटेंस दिया है। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट लेते हैं हम Suggestion. अगर हमें किसी को Suggestion देना है तब हम कौन सी सुझाव देना है, Suggestion की बात आ जाती है, सुझाव देना है, तब हम कौन सी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब यूज़ करेंगे, कौन कौन सी करेंगे वो देख लेते हैं कि कुड का यूज़ भी हम Suggestion के लिए यूज़ कर सकते हैं, माइट का यूज़ भी कर सकते हैं हम, शैल का कर सकते हैं और शुड का कर सकते हैं। ये चीज़ें हम Suggestion देने के लिए यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है सेंटेंस के ऊपर कि कैसा सेंटेंस है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं हम इसका कि इसके अंदर देखिए Intention, Intention की हम बात आ जाती है, किसी की Intention क्या है, इसका किसी का कोई इरादा क्या है, Intention का मीन होता है इरादा क्या है। ठीक है, तो ये चीज़ें हम अगर बात आती है इरादे की Intention की, तब हम किसका यूज़ करेंगे, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब जो है विल और शैल का यूज़ करेंगे। इन दोनों का ही Intention से रिलेटेड कोई सेंटेंस होता है तो इन दोनों का ही हम यूज़ करेंगे। तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट कंटिन्यू कर रहे हैं इस वीडियो को ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं। नेक्स्ट लेते हैं हम इसका Intention जो हो गया था, अब नेक्स्ट चलते हैं इसके कि कौन सी जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है इसका यूज़ करना है कौन से पॉइंट के अंदर। तो Habit ले लेते हैं हम। अब अगर Habit की जब बात आती है, आदत की अगर बात आ जाती है, तब हमें कौन सी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब यूज़ करनी है, तो तब हम क्या करेंगे, यूज़ टू का यूज़ करेंगे उस मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब की बात है। तो Habit के लिए ये एक बात देखो, ये पास्ट Habit की बात होएगी तब हम क्या करेंगे, यूज़ टू का यूज़ करेंगे। अगर प्रेजेंट की Habit की बात हो रही है तो उसके लिए हम जो हमारा पास्ट टेंस है उसका ही यूज़ करेंगे। ठीक है, सॉरी प्रेजेंट का ही यूज़ करेंगे, प्रेजेंट टेंस का ही यूज़ करेंगे। तो इसका यूज़ सिर्फ पास्ट की बात Habit बताने के लिए ही होता है, और प्रेजेंट की के प्रेजेंट अगर Habit के लिए सिर्फ प्रेजेंट टेंस है जो हमारा डेली रूटीन हम जिसके अंदर बनाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनेट, उसका ही यूज़ करेंगे। ये हमें ध्यान रखना है, ये तो पास्ट की Habit के लिए है सिर्फ। ठीक है, यूज़ टू का यूज करेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट अगर बात आती है Necessity की, अगर हम बात करें तो Necessity के अंदर Modal Auxiliary वर्ब की बात करें तो नीड का यूज़ करेंगे हम, नीड जो Modal Auxiliary वर्ब है उसका, ठीक है, Necessity की बात आती है तब। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं, Impertinence होता है, Impertinence. अब ये देखिए क्या चीज़ होती है, Necessity होती है आवश्यकता, आवश्यकता की बात आती है तो हम नीड का, नीड का यूज़ करते हैं Modal Auxiliary वर्ब का। Impertinence की मीन होता है दुष्टता होता है, दुष्टता कहते हैं ना, दुष्ट व्यक्ति है, उसका मीन ये होता है। या हम क्या करते हैं, गुस्ताखी, सिंपल अगर समझना चाहें हम तो हिंदी में इसका मीन होता है गुस्ताखी। अब ऐसी अगर बात आते हैं हम किसी के दुष्टा करते हैं या गुस्ताखी की बात आती है तो कौन सी जो Modal Auxiliary वर्ब होगी वो होगी डेयर का यूज़ होगा वहाँ पे। अब कह देते हैं ना तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे साथ ऐसे बोलने की, मतलब हम किसी के साथ क्या करें, गुस्ताखी कर रहे हैं, किसी को परेशान कर रहे हैं, किसी के साथ गलत बोल रहे हैं, तो अगला जो कोई भी पर्सन है वो हमें डेयर से या डेयर का यूज़ करके कोई सेंटेंस हमें बोल सकता है कि हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये ऐसा करने की। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मैंने आपको यहाँ इस वीडियो में बताई है कि एक बात देखो, अगर ये चीज़ें हमें ध्यान रहेगी कि Habit में हमें सिर्फ यूज़ टू का यूज़ करना है, Suggestion में सिर्फ ये मॉडल जो ऑक्सिलरी वर्ब है इनका ही यूज़ करना है, Impertinence में ये सिर्फ डेयर का ही यूज़ करना है, Necessity में नीड का यूज़ करना है, ऐसी कुछ बातें जो मैंने अभी बताई है इस वीडियो में, अगर ऐसे हम याद रखेंगे तो जो कन्फ्यूज़न है ना Modal Auxiliary वर्ब को लेकर वो बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। क्यों हमें सारी मॉडल वर्ब तो साथ में याद रखना है, Permission की बात होती है तो Permission में हमें सिर्फ ये याद रखना है कि फाइव Modal Auxiliary वर्ब आएगी वो ही हमें ध्यान में रखनी है, इसके अलावा अदर है वो हमें ध्यान में नहीं रखना है, उससे रिलेटेड जो रूल्स है वो हमें ध्यान में रखने हैं। तभी मैंने ये वीडियो बनाई है कि आपके ये जो कन्फ्यूज़न आ जाती है कि मोस्टली क्या कहते हैं, अगर कोई सेंटेंस दिया आता है तो बच्चे सारी जो Modal Auxiliary वर्ब है उसके रूल्स को सोचने लग जाते हैं, तो ऐसा हमने बिल्कुल भी नहीं करना है। वो इसीलिए ये कैटेगरी वाइज मैंने थोड़ा सा सिंपल सा वे में आपको बताया कि ऐसे अगर ध्यान में रखोगे तो आपकी ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाए, इसी दूर हो जाएगी Modal Auxiliary वर्ब से रिलेटेड। तो thanks for watching this video, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नई Modal Auxiliary वर्ब के साथ। तो thanks for watching this channel, thank you very much.